PM मोदी ने आज कर्नाटक के तुमकूर में रोड शो किया। इस दौरान वहां भारी संख्या में लोग मौजूद रहे। लोगों में भारी उत्साह देखने को मिला। साथ ही उन्होंने मोदी मोदी के नारे भी लगाए। जैसे जैसे कर्नाटक चुनाव में मतदान के दिन करीब आ रहे हैं, वैसे वैसे सभी राजनीतिक दल चुनाव प्रचार में अपना पूरा जोर लगा रहे हैं। इसी कड़ी में आज पीएम ने भी वहां रोड शो किया, साथ ही दो जनसभाओं को संबोधित भी किया। सीएम योगी ने हापुड़ से पहले की सरकारों पर निशाना साधा है। उन्होंने विपक्ष पर निशाना साधते हुए दो हज़ार सत्रह से पहले की यूपी की याद दिलाते हुए ये कहा कि दो हज़ार सत्रह से पहले का उत्तर प्रदेश दंगा प्रदेश था, जहां पहले त्योहार के समय में कर्फ्यू लगता था, आज वहां कांवड़ यात्रा निकलती है। बता दें कि निकाय चुनाव के दूसरे चरण के लिए सीएम ने आज पश्चिमी यूपी में चुनाव प्रचार किया। उन्होंने मेरठ समेत चार जिलों में जनसभा को संबोधित किया।
याद करिए दो हज़ार सत्रह के पहले का उत्तर प्रदेश दंगा प्रदेश था, दंगा प्रदेश। पर्व और त्योहार के पहले कर्फ्यू लग जाता था, आज कर्फ्यू नहीं, आज तो कावड़ यात्रा निकलती है शानदार तरीके से। छह वर्ष में कोई दंगा नहीं हुआ। पेशेवर माफिया और अपराधियों के हाल तो आप देख ही रहे हैं।
बरेली में डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने बीजेपी की जीत का दावा किया है। उन्होंने कहा है कि निकाय चुनाव में बीजेपी सभी सीटों पर जीत दर्ज करेगी। विपक्षी दल तो घर से ही नहीं निकले। विपक्ष का काम सिर्फ गुंडागर्दी और अराजकता फैलाना है। यूपी में माफियाओं और गुंडों की कोई जगह नहीं। जनता ने पूरी तरह से कमल को खिलाने का काम किया है।
जनता पार्टी को समर्थन दिया अपने घर से निकल करके, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि सभी नगर निगम में, नगर पंचायतों में और नगर पालिका परिषदों में भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत से आ रही है। इस बार खास बात यह है कि हमारे पार्षद सभासदगण भी बड़ी संख्या में जीत करके आ रहे हैं और विपक्षी दल अपने घरों से ही नहीं निकले। उनको न कहने को कुछ जनता के पास है, न कोई उनका कोई एजेंडा है, न कोई नीति है। विपक्षी दल खासकर समाजवादी बुरी तरह से फ्लॉप शो साबित हुए हैं। उनकी गुंडई से, उनकी अराजकता से जनता आज भी उठती, उनको उनकी अराजकता भले आरंभ को भूली नहीं है। जनता ने पूरी तरह से बीजेपी के कमल को खिलाने का काम किया है।
सर, लगातार लगातार माफियाओं के एनकाउंटर हो रहे हैं देश में, क्या कहेंगे?
दरअसल उत्तर प्रदेश में कानून का राज स्थापित करना हमारी सरकार का प्रथम लक्ष्य है। हमने दो हज़ार सत्रह में ही कहा था कि हम उत्तर प्रदेश को भयमुक्त समाज देंगे। हर स्थिति में उत्तर प्रदेश में हम अदालत के माध्यम से पैरवी करके अपराधियों को सजा दिलाने के लिए प्रतिबद्ध।
सपा अध्यक्ष akhilesh yadav ने केशव प्रसाद मौर्य के बयान पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा है कि जब हमारी कुंडली देख रहे हो तो उन्हीं से अपनी कुंडली भी क्यों नहीं दिखवा ली? आपकी कुंडली में तो सिर्फ जी हुजूरी है, पिछड़े हो पिछड़े ही रहोगे, अगड़ों का मुकाबला नहीं कर पाओगे। बता दें कि मौर्य ने अखिलेश पर तंज कसते हुए ये कहा था कि akhilesh yadav की कुंडली में अगले पच्चीस साल तक राजयोग नहीं, जिसका आज अखिलेश ने जवाब दे दिया।
भाई अगर हमारी कुंडली देख रहे हो तो उन्हीं से अपनी कुंडली क्यों नहीं दिखवा ली और हार गए आप? इसका मतलब जहां कुंडली दिखा रहे हो आप, वो कुंडली देखने वाला बदलना पड़ेगा आपको। और आपकी कुंडली में क्या है? बस यही जी हजूरी, पिछड़े हो पिछड़े रहोगे, अगड़ों का मुकाबला नहीं कर पाओगे। ये जो कुंडली देखने की बात कर रहे हो, कम से कम अपने मुख्यमंत्री जी की कुंडली देख लो, जिसकी वजह से तुम्हें कुछ हासिल नहीं हो रहा है। और जिस दिन कुंडली उनकी देखोगे तो जानते हो कैसा हिसाब किताब होगा, वो व्हील चेयर पे बैठा देंगे। पहले स्टूल पे बैठाया था। ये अगर कुंडली देखने गए अपने स्वार्थ में तो हो सकता है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी इन्हें व्हील चेयर पे बैठा दें।
केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने प्रियंका गांधी वाड्रा पर जमकर वार किया है। उन्होंने कहा कि मैं शिव कुमार जी से कहना चाहती हूं कि वो मुख्यमंत्री नहीं बन रहे हैं, इसलिए मंदिर वाला झूठा वादा ना ही करें तो बेहतर है। और क्या ऐसा वाक्य कहने से पहले उन्होंने श्रीमती वाड्रा से चेक कराया, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में मैंने श्रीमती वाड्रा को सड़क पर नमाज अदा करते हुए देखा था। जो इस्लाम धर्म में विश्वास रखते हैं वो मूर्ति के उपासक नहीं हो सकते और ना ही मंदिर का निर्माण करा सकते हैं।
शिव कुमार जी से बड़ी विनम्रता से कहना चाहती हूँ कि एक तो वो मुख्यमंत्री बन नहीं रहे, इसलिए मंदिर वाला झूठा वादा नहीं करें तो बेहतर है। लेकिन दूसरा मेरा उनसे प्रश्न है कि क्या ऐसा वाक्य कहने से पहले उन्होंने श्रीमती वाड्रा से चेक किया? और मैं ये इसलिए कह रही हूँ क्योंकि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा के अमेठी के चुनाव में मैंने श्रीमती वाड्रा को नमाज अता करते हुए देखा था सड़क पर। अब हम सब जानते हैं कि जो इस्लाम धर्म में विश्वास करते हैं वो मूर्ति के उपासक नहीं हो सकते, मंदिर का निर्माण नहीं कर सकते। तो जब उनकी सर्वेसर्वा मुखिया ही मूर्ति पूजन के विरोध में है, मंदिर के विरोध में है, तो क्या डी के शिवकुमार ऐसा वादा कर सकते हैं?
मंत्री स्वतंत्र देव सिंह ने यूपी निकाय चुनाव में बीजेपी की जीत के पीछे का कारण बताया। उन्होंने कहा कि हम प्रचंड बहुमत के साथ चुनाव जीतने जा रहे हैं, क्योंकि देश के सम्मान के लिए मोदी योगी सरकार की कल्याणकारी योजनाओं से गरीबों को लाभ मिला है। इसके साथ ही उन्होंने दो हज़ार सत्रह से पहले वाली यूपी की छवि याद दिलाते हुए बताया कि पहले महिलाएं पाँच बजे के बाद घर से नहीं निकल पाती थी, आज महिलाएं रात बारह बजे भी सुरक्षित घूमती हैं।
आज महिलाएं सुरक्षित रात में बारह बजे घूम सकती हैं, आ सकती हैं अपने घर के लिए।
सोना जेवर पहनकर निकल सकती हैं। नहीं, ये द, ये स्थिति से सत्रह के पहले लोग पाँच बजे बाद महिलाएं निकल नहीं पाते थे। आज अपने को सुरक्षित महसूस कर करने राज्य में रहने वाले लोग अपने को सुरक्षित महसूस करते हैं और डेवलपमेंट हो रहा, विकास हो रहा है। कोरोना जैसे वैश्विक महामारी में भी सभी लोग खुशहाल हैं और पूरे देश, कई देश बर्बाद हो रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश को, देश को आदरणीय मोदी जी ने, आदरणीय योगी जी ने बचा लिया।
यूपी निकाय चुनाव के बीच बीएसपी को बड़ा झटका लगा है। बीएसपी के दो हज़ार बाईस में मेरठ से पूर्व प्रत्याशी रहे अंकित शर्मा ने अपने साथियों के साथ बीएसपी का दामन छोड़ बीजेपी का हाथ थाम लिया है। बीजेपी मुख्यालय पर यूपी के डिप्टी सीएम के समक्ष अलग अलग दलों और संगठनों के कई प्रमुख नेताओं ने बड़ी संख्या में अपने समर्थकों के साथ भाजपा की सदस्यता ग्रहण की। बीजेपी मुख्यालय पर आयोजित सदस्यता ग्रहण समारोह में बीएसपी के मंडल संयोजक गोविंद भाट, बीएसपी के पूर्व विधानसभा प्रत्याशी अंकित शर्मा, राष्ट्रीय लोकदल के पूर्व जिला अध्यक्ष कुसुम चाहर और सपा लोहिया वाहिनी के पूर्व राष्ट्रीय सचिव अनूप सिंह बारी ने बड़ी संख्या में अपने समर्थकों के साथ बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की। तमाम विवादों में घिरे रहने के बाद भी the Kerala story बड़े पर्दे पर रिलीज हो चुकी है। इतने विवाद के बाद रिलीज हुई इस फिल्म को देखने के लिए बड़ी संख्या में दर्शक थिएटर पहुंचे। वहीं नवाबों के शहर लखनऊ में फिल्म देखने के बाद लोगों ने जय श्री राम के नारे लगाए। दर्शकों का कहना है कि योगी सरकार इस फिल्म को टैक्स फ्री करे। उत्तराखंड में चल रही चार धाम यात्रा पर मौसम का कहर जारी है, जिसके चलते मौसम विभाग की ओर से तीन से चार दिनों का अलर्ट जारी किया गया है। उत्तराखंड सरकार ने आठ मई तक यात्रा के लिए रजिस्ट्रेशन भी बंद कर दिया है और कहा गया है कि मौसम की स्थिति देखने के बाद आठ मई के बाद दोबारा से रजिस्ट्रेशन शुरू किया जाएगा। इसी संबंध में उत्तराखंड सरकार ने यात्रियों के लिए एक एडवाइजरी भी जारी की, जिसमें उन्हें भारी बर्फबारी और बारिश की दशा में अपने बचाव के उपाय सुझाए गए हैं।